19 अगस्त से 25 अगस्त तक का समय सिंह राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगी इन सात दिनों के सिंह राशिफल के बारे में। इन सात दिनों में जो ग्रहों की स्थिति होगी, जो योग बनेंगे, उनका प्रभाव किस तरह से होगा, क्या उपाय आप कर सकते हैं और किस तरह से आपके लिए स्थितियां बनने वाली हैं। तो ये जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। देखिए, जब सप्ताह की शुरुआत होगी तो पूर्णिमा तिथि के साथ हो रही है, जो कि सावन माह की पूर्णिमा और रक्षाबंधन का पर्व 19 अगस्त को होगा। अब ये दिन बड़ा ही विशेष दिन होता है। वैसे भी रक्षाबंधन का पर्व है तो विशेष है ही, लेकिन पूर्णिमा का जो दिन होता है अपने आप में एक सिद्ध दिन होता है। अच्छे योग बन रहे हैं इस दिन और एक अच्छा कॉम्बिनेशन ये बन रहा है कि ये सोमवार का दिन भी है। तो यहाँ एक ग्रह का राशि परिवर्तन भी है। बुध जो कि सिंह राशि में विराजमान थे, वो आज कर्क राशि में प्रवेश कर जाएंगे वक्री स्थिति में। अब इनका जो प्रभाव है वो किस तरह से होगा, चलिए जानते हैं। तो देखिए, ये जो सप्ताह है सिंह राशि के लोगों के लिए सुख सुविधाओं में वृद्धि लेकर तो आया ही आया है, जिसे पूरा करने के लिए आप बहुत ज्यादा एक्टिव भी रहेंगे, यानी कि अपनी हर एक चीज पर आप ध्यान देंगे, अपनी सुख सुविधाओं को आप पूरा करना चाहेंगे, जिसकी वजह से धन खर्चे का योग भी है। अब त्योहारों का समय है तो धन खर्चे का योग तो होगा ही होगा। तो थोड़ा सा बस इस चीज का ध्यान रखना है कि कहीं ऐसे चीजों की खरीदारी ना कर लें, कहीं ऐसी जगह पैसे ना लगाएं जहां बाद में आपको पछताना पड़े। इस चीज का थोड़ा सा बस ध्यान रखें। बाकी परिवार के छोटे सदस्यों के साथ आप समय बिताएंगे, उनके साथ समय बिताना आपको अच्छा लगेगा, विशेष लगेगा। बल्कि उनके साथ वक्त बिताकर आप खुद को काफी एनर्जेटिक महसूस कर पाएंगे, होता है ना तरोताजा महसूस करना, ऐसी स्थिति आपकी रहेगी जो आपको ऐसी चीजों से लड़ने में आपको हिम्मत देती है जिन चीजों से जिन चीजों से आप थोड़ा सा घबराते हैं। इस समय अवधि में गुरु बृहस्पति आपके टेंथ हाउस में मौजूद हैं, तो ये हफ्ता करियर के लिहाज से देखें तो अच्छा रहेगा, क्योंकि टेंथ हाउस में बैठे हुए गुरु आपके करियर को रफ्तार देने का कार्य करेंगे। और अगर आप एक व्यापारी हैं तो नए ग्राहक आपके पास आएंगे, नए निवेशकों से आपकी मुलाकात होगी, जिससे आप अपनी बातों के जरिए, अपनी वाणी से उन्हें अपने पक्ष में कर पाएंगे। और जब मौका आपको मिला है तो उस मौके का फायदा भी उठाइए, यानी कि कोई मौका ना छोड़ें अपने कार्यों को बनाने के लिए। वहीं नौकरी पेशा जातकों के सहकर्मी भी आपके लिए बड़े सपोर्टिव रहेंगे, आप भी उनका पूर्ण सहयोग करेंगे, वो भी आपको बड़ा सहयोग करने वाले हैं।
इसके अलावा यहाँ जो इस राशि के जातक हैं वो अपनी एनर्जी, अपना धन और अपना समय, इन सब का प्रबंधन अच्छे से करके चलेंगे। यानी कि आपको ये पता होगा कि किस समय में आपको क्या कार्य करना है और किस कार्य से आपको लाभ की प्राप्ति हो सकती है। सप्ताह की शुरुआत में थोड़ा सा खर्चा दिखाई दे रहा है। खर्चा है, रक्षाबंधन का पर्व भी है तो खर्चा है, लेकिन अच्छी चीजों पर खर्चा है। और साथ में लंबी दूरी की यात्रा का योग भी बना हुआ है। अचानक से हो सकता है कहीं ट्रैवल करना पड़ जाए, अचानक से कोई लंबी दूरी की यात्रा प्लान हो जाए। यात्रा तो सुखद रहेगी और नए संपर्कों को बढ़ाने वाली भी रहेगी। जो बिजनेस करते हैं, जिनका अपना खुद का काम है, उनके लिए इस सप्ताह के उत्तरार्ध के मुकाबले पूर्वार्ध का समय ज्यादा अच्छा है। ऐसे में आप अपने कारोबार से जुड़े हुए कुछ अच्छे फैसले भी ले सकते हैं। सप्ताह के मध्य में आप चीजों को लेकर थोड़ा सा ऐसा भी रह सकता है कि असमंजस की स्थिति बन जाए, समझ ना पाए क्या अच्छा है, क्या करना है, क्या नहीं करना है। ऐसे में जब भी कोई फैसला लेते हैं, कोई बड़ा फैसला हो, तो शुभ चिंतकों की सलाह आपको जरूर लेनी चाहिए। नौकरी पेशा जातक इस सप्ताह में अपने कार्य दूसरों के भरोसे ना छोड़ें, स्वयं बेहतर तरीके से उसको पूरा करने का प्रयास करें, वरना जो पूर्व में की गई गलतियां हैं उनसे आपको सीख मिली है और अगर आपने कुछ ऐसी चीजें की तो मेहनत बेकार चली जाएगी। तो हर एक चीज पर अच्छे से फोकस करना है, ध्यान देना है। वरिष्ठ अधिकारियों से अगर थोड़ी डांट भी सुननी पड़े तो कोई बात नहीं, लेकिन अपने काम पर फोकस बनाकर चलें। सिंह राशि के जातक अपने करियर, अपने कारोबार और अपना निजी जीवन, इन सभी चीजों में एक बड़ा ही संतुलन बनाकर चलेंगे। और अच्छी भी बात है कि एक इन चीजों में आप बैलेंस बनाकर चल रहे हैं। अपनी परिस्थितियों के अनुसार आप खुद तय कर पाएंगे क्या चीजें अच्छी हैं और आपको कब अपने परिवार के लोगों के साथ सख्त होना है, कब उनके साथ आपको अच्छे से पेश आना है, नरम होना है। तो इस चीज का आपको अच्छे से पता है और ये चीजें कहीं ना कहीं आपके परिवार के लिए भी अच्छी हैं। रिश्तों की बात करते हैं। प्रेम संबंध को मजबूत बनाए रखने के लिए अपने पार्टनर पर हावी ना हो, ध्यान रखें। कई बार होता है ना, अपने पार्टनर पर हावी हो जाते हैं अपनी बातें मनवाने के लिए, तो ऐसा ना करें। उनकी बातों को सुने, सम्मान दें, उनकी भावनाओं की कदर भी करें। वैवाहिक जीवन को सुखमय बना, बनाने के लिए अपने रिश्तों के प्रति आपको पूरी तरीके से ईमानदार भी रहना होगा। इस चीज का भी आपको ध्यान यहाँ रखना होगा। अब यहाँ देखिए, इस राशि के जो शिक्षा से जुड़े बच्चे हैं, जो शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं, बाहर जाकर आप एजुकेशन प्राप्त करना चाहते हैं, उनके लिए अच्छा है। विदेश जाने के इच्छुक हैं तो सफलता के योग बने हुए हैं। बस अपने सारे पेपर्स को पूरा रखें ताकि पेपर्स की वजह से कोई दिक्कतें ना हो। जरूरी समय पर जरूरी फॉर्म को भरते रहें समय समय पर। ये चीजें आपके लिए बहुत बेनिफिट देने वाली रह सकती हैं। चीजें आपके पक्ष में रहेंगी अगर आप सही समय पर चीजों का फायदा उठाने के लिए तैयार रहते हैं, तभी तो उनसे आपको फायदा देखने को मिलेगा।
आपके अंदर आत्मविश्वास भी पूरा होगा और आपके एनर्जी में भी वृद्धि रहेगी। अब सामाजिक गतिविधियों में भी भाग लेने का अवसर आपको मिल सकता है, यानी कि सामाजिक गतिविधियों से भी आप जुड़े रहेंगे, तो उस उस चीज के लिए भी यहाँ सही है। मेहनत करते हैं, मेहनत करेंगे, बेहतर सम्मान मिलेगा, बेहतर लाभ मिलेगा और साथ में किसी भी काम के लिए उतावलापन ज्यादा ना दिखाएं। एक होता है मन में कुछ आप करना चाहते हैं, मन में बहुत जल्दी आता है कि नहीं कर लें कर लें, तो जब तक आपको ना लगे कि हाँ अब इस काम को करने के लिए उचित समय है या सारी चीजें पूरी हो गई हैं, अब हमें करना चाहिए, तब तक बिल्कुल भी उतावलापन ना दिखाएं, क्योंकि ये उतावलापन आपके लिए नुकसानदेह हो सकता है। तो इसीलिए इन चीजों का आपको अच्छे से ध्यान रखना होगा। यहाँ देखिए बुध देव जो हैं वो आपके बारहवें घर में जाएंगे और बुध जो है व्यापार के कारक होते हैं, बुद्धि के कारक हैं। तो बारहवां घर कोई गलत डिसीजन किसी इन्वेस्टमेंट में ना लें, इसका भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। लेकिन अगर मैं ओवरऑल कहूंगी तो ये सप्ताह आपके लिए अच्छा है। छोटी छोटी चीजों को अगर आप अवॉइड करें तो फलदायी सब आप वीक आपके लिए रहेगा। उपाय की बात कर लेते हैं। सूर्यदेव को जल जरूर दें, सूर्यदेव को जल देना आपके लिए अच्छा है। और विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करेंगे तो वो भी आपके लिए अच्छा है। विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ या फिर आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ भी आप कर सकते हैं। दोनों में से कोई सा पाठ करें बहुत ही अच्छा रहेगा। और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।